सागर देवरी से हमारे संवाददाता त्रिवेंद्र जाट की रिपोर्ट। देवरी पुलिस ने इंडिका कार से 600 पाव देसी शराब की जब्त। देवरी नगर में लंबे समय से क्षेत्र से बाहर से लाई जा रही अवैध शराब का कारोबार करने वालों पर पुलिस ने बड़ी कार्रवाई की है। बीती रात्रि में मुखबिर की सूचना पर देवरी पुलिस ने नेशनल हाईवे 26 ग्राम टिकी टिकटीरिया चौराहे पर Indica car number M P zero nine G G double eight nine four पर लाई गई देसी मसाला एवं प्लेन बारह पेटी जिसमें 600 पाव भरी हुई थी, पुलिस ने पीछा करके इंडिका कार को इसी दौरान पकड़ लिया और एक आरोपी छोटी यादव को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया, जबकि दूसरा आरोपी राकेश लोधी चकमा देकर पुलिस को फरार हो गया। बमीठा से हमारे संवाददाता अशोक नामदेव की रिपोर्ट। सरसों के खेत में मिली नवजात बच्ची। ग्राम सतना के ओम नारायण तिवारी के सरसों के खेत में नवजात बच्ची जिंदा रोती हुई मिली। नवजात बच्ची को जन्म दो घंटे पहले हुआ है और hundred dial pilot Amit Sharma आरक्षक शांत कुमार की ने बच्ची को जिला अस्पताल पहुंचाया। घटना सतना सतना गांव थाना बमीठा की है। बमीठा से हमारे संवाददाता अशोक नामदेव की रिपोर्ट। नागदा से हमारे संवाददाता संजय शर्मा की रिपोर्ट। नागदा कांग्रेस कार्यालय पर महात्मा गांधी की पुण्यतिथि मनाई गई। बापू के बलिदान को किया गया याद। नागदा में कांग्रेस कार्यालय पर महात्मा गांधी की पुण्यतिथि मनाई गई और बापू के द्वारा किए गए कार्यों को सराहना की गई और याद किया गया। इस मौके पर विधायक दिलीप सिंह गुर्जर द्वारा बापू की तस्वीर पर माल्यार्पण किया गया। मौके पर कांग्रेस के कई कार्यकर्ता मौजूद थे। नागदा से हमारे संवाददाता संजय शर्मा की रिपोर्ट। भोपाल से हमारे संवाददाता Sharad Sharma की रिपोर्ट। हनुमानगंज पुलिस ने किया दो शातिर नकाब जनों को गिरफ्तार। मोबाइल चोरी की बड़ी वारदात का हुआ खुलासा। चोरों ने मोबाइल चुराकर जंगल में गड़ा कर मंडीदीप के नाले में छिपाए थे मोबाइल के फोन। करीब सात लाख की कीमत के अड़सठ मोबाइल फोन किए बरामद। दोनों नकाब जनों पर दर्ज की गई नकाबजनी के मामले में कई धाराएं पर पुलिस और वारदातों को लेकर कर रही है पूछताछ। भोपाल से हमारे संवाददाता Sharad Sharma की रिपोर्ट।